मस्कार दोस्तों मैं राजीव राजीव हेल्ट केर में आप सभी का बहुत बहुत स्वारत है आज हम इस वीडियो में जानेंगे फैटी लीवर होने के लच्छड और संकेत क्या होते हैं किसी कारड से जैसे ज्यादा सराब पीने से मोटापा अधिक होने से जंक फूट खाने से दवाईयों का अधिक सेवन करने से या सरीर के किसी दूसरे रोक के कारड लीवर में जरूरत से ज्यादा फैट जमा हो जाए तो उसे फैटी लीवर डिजीज बोल दिया लाता है यदि सही समय पर fatty liver का ध्यान नहीं रखते तो यह हिस्तिती आगे चल कर liver cirrhosis, liver cancer जैसी गंबीर बिमारियों को जनम दे सकती है वैसे तो fatty liver होने के कोई लच्छड मसूस नहीं होता लेकिन आज हम जो आपको लच्छड बताने जा रहे हैं उनमें से आपको कोई लच्छड मसूस होतो तुरंद आपको कोई अच्छे डाक्टर के पास जाकर उसका जाज करवाना चाहिए आम तोर पर डाक्टर आपके blood की जाज कराकर या आपका ultrasound करके fatty liver होने की पुष्टी करता है fatty liver की पैचान का पहला लच्छड होता है कि fatty liver होने पर आपको भूख के सामान से अधिक लगने लग जाती है बार-बार आपको खाने का मन करता है भूख लगी रगती है और खास कर आपको मीठा खाने का मन अधिक करने लगता है यदि इन दिनों अचानक से आपकी तोद निकल आई हो और आपका मोटापा बढ़ गया हो खास कर पसलियों के नीचे आपका मोटापा अधिक हो गया हो तो आपको fatty liver होने की संभावना हो सकती है खास कर यदि आप दवाईयों का अधिक सेवन करते हो या सराप का अधिक सेवन करते हैं यदि किसी करण बस आपके लीबर में अधिक फैट जमा हो जाता है तो ऐसे में कैलोस्टार लेवल बढ़ जाता है तो fatty liver है या नहीं आप cholesterol की जाच कराकर भी पता कर सकते हैं यदि आपका cholesterol level high आता है तो इसका अर्थ हो सकता है कि आपको fatty liver की समस्या है आपको मुटापा है और हाली में आपको पता चला है कि आपको diabetes की सिकायत है ऐसे में आपको अपने लीवर की जाज कराकर डाक्टर से दिखाना चाहिए क्योंकि ऐसा पाया गया है कि जिन लोगों को टाइब टू डाइवर्टीज की सिकायत होती है उन लोगों को फैटी लीवर होने की संभावना अधिक होती है जिनका fatty liver होता है उन लोगों का blood pressure आम तोर पर हाई आता है तो यदि बिना किसी कारणवस आपका blood pressure हाई बना रहता है तो आपको liver की जाज करवानी चाहिए हो सकता है ये समस्या fatty liver होने का संकेत वो लच्छड हो fatty liver यदि गंभीर रूप धारर कर ले तो इसका लच्छड होता है कि आपको हमेशा कमजोरी और ठकावट बनी रहती है यदि आपको हमेशा कमजोरी बनी रहती है तो हो सकता है कि आपकी समस्या liver से हो खास कर यदि आपका liver कमजोर है तो दोस्तो fatty liver जब बड़ा हो जाता है फैट जमने के कारण लीवर का साइज बड़ा हो जाता है तो आपको लीवर में या लीवर के आसपास दर्द महसूस होता है ये दर्द आम तोर पर राइट साइड यानि दाहिनी तरफ की पसलियों की तरफ आपको फील होता है जो कि fatty liver की पहचान का संकेत होता है पसलियों के नीचे दर्द होने के साथ साथ जी मचलाना या उल्टी होने का सिकायत बना रहता है दोस्तों fatty liver होने से liver सही तरीके से काम नहीं कर पाता इसके कारण आपके खुन में विसैले हानिकारक तत्तों का जमाओ अधिक होने लगता है और ऐसा होने से आपके दिमाग पर विप्रित प्रभाव पड़ते हैं जिसमें आपको मानसित तनाओ, डिप्रेशन या दास में कमी जैसी दिक्कते आने लगती है दोस्तों ये ओ सबसे बड़े लच्छड थे जो कि आपको यह बता सकते हैं कि आपको फैटी लीबर है की नहीं यदि इनमें से आपको कोई लच्छड दिखे तो आप अपने लीबर की जाच अच्छे डाक्टर से करवाएं क्योंकि सही परहेज और सही इलाज लेने पर यह बीमारी जल्दी ठीक हो जाएगे नमस्कार दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नमस्कार